जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लेटेस्ट LEARN PHARMACY में। हम पढ़ रहे हैं Pharmacology की सेकेंड यूनिट में, जो हमारा topic चल रहा है वो classification of Receptors के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो अभी ने हमने तीन रिसेप्टर के बारे में पढ़ लिया था, कौन-कौन से, लिंक्ड गेटेड चैनल रिसेप्टर या आयन गेटेड चैनल रिसेप्टर के बारे में पढ़ लिया था। जो हमारा सेकंड था वो G-Protien Coupled receptor था, जो थर्ड था हमारा काइनेज लिंक्ड एंजाइम रिसेप्टर था। तो जो हमारा फोर्थ टाइप का रिसेप्टर आता है वो क्या है, JAK-STAT binding receptor, जिसको trans membrane JAK-STAT pathway या trans membrane JAK-STAT binding receptors भी बोलते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि मैं आपको ये थ्योरी के बारे में समझाऊं, उससे पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं कि ये वाला जो हमारा रिसेप्टर होता है वो कहां पर पाए जाते हैं और कैसे अपने ड्रग के साथ बाइंड करते हैं। ठीक है, तो कुछ ड्रग्स ऐसी होती हैं जो कि हमको सेल के डीएनए पर इफेक्ट करवानी होती है। ठीक है, मतलब कहने का क्या है कि वो हमारे अदर, अदर मतलब पार्ट में ना जाए, जैसे पैरासीटामॉल हमारे हाइपोथैलेमस पे जाता है उस टाइप से नहीं। हमको क्या करना है कि सेल के अंदर जो हमारे जीन्स पाए जा रहे हैं, जो डीएनए पाए जा रहे हैं, जो न्यूक्लियोटाइड पाए जा रहे हैं, वहां पर हमको इसको अटैक करवाना है। ठीक है, फॉर एग्जांपल के तौर पे इस समय जो कोविशील्ड आ रही है या आप सुन रहे होंगे इस समय रेमडेसिविर, तो रेमडेसिविर क्या कर रही है कि जो हमारा, अ, मतलब उसका डीएनए है, मतलब कहने का क्या है कि जो हमारा तो किसका डीएनए, कोविड वायरस, मतलब जो कोरोना वायरस है उसका RNA है, उसमें क्या कर रहा है, जो एडेनिन है, एडेनिन को रिप्लेस करके वहां पे कोई दूसरा हमका मतलब लोकल एडेनिन लगा दे रहा है। तो वहां पे कैसा काम हो रहा है, वो किस तरह से काम कर रहा है, वो JAK-STAT pathway के तौर पे काम कर रहा है। कहने का क्या मतलब है कि वो डीएनए में गया, कौन, कौन डीएनए में गया, रेमडेसिविर। तो रेमडेसिविर जब हमारे डीएनए में गए तो डीएनए में उसने जाकर क्या किया, जो हमारे न्यूक्लाइड की चेन होती है, न्यूक्लाइड की चेन में एक लोकल एडेनिन का फॉर्मेशन कर लिया। अब जब वहां पे लोकल एडेनिन का फॉर्मेशन हो जाएगा तो कोई भी वायरस होगा या कोई भी बैक्टीरिया होगा या कोई भी आपको हार्मफुल जो पैथोलॉजिकल, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे वो आपको इफेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसमें एक लोकल सामान लग गया है। मतलब सीधा सीधा कहिए कि चाइनीज सामान वहां पे लग गया है। तो I hope आपको JAK-STAT pathway का मतलब समझ में आया होगा कि ड्रग्स को हमें जब जीन पे या हम डीएनए पर उसको इफेक्ट करवाना होता है तो उस, उस समय हमारा कौन सा रिसेप्टर काम करता है, JAK-STAT binding receptor. तो ठीक है, तो जैक का मतलब क्या होता है, जेनस काइनेज। अब यहाँ पे काइनेज लगा हुआ तो इसका मतलब ये किसी टाइप का एंजाइम होगा, तो आगे हम देखते हैं। ठीक है, एंड स्टेट का मतलब क्या होता है, सिग्नल transducer. सिग्नल transducer का मतलब क्या है कि सिग्नल को ट्रांसड्यूस करना, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पे पहुंचाना सिग्नल को। एंड एक्टिवेटर ऑफ TRANSCRIPTION, और TRANSCRIPTION की प्रोसेस को एक्टिवेट कर देना। अब TRANSCRIPTION की प्रोसेस क्या होती है कि मतलब डीएनए से RNA में चेंज हो जाना, मतलब change the DNA into RNA is called TRANSCRIPTION. तो इस चीज से आप समझ सकते हैं कि हमारा कोई जेनस काइनेज एंजाइम होगा जो क्या करेगा, सिग्नल को ट्रांसड्यूज करेगा, और जब सिग्नल ट्रांसड्यूज हो जाएगा तो क्या होगा कि हमारी जो TRANSCRIPTION मतलब डीएनए से RNA का फॉर्मेशन वहां पे हो जाएगा, जिसकी वजह से वहां पे उसको मारने में आसानी होगी, ठीक है। तो जेनस काइनेज है क्या, पहले जान लेते हैं। Is a family of intracellular and non receptor tyrosine kinase, मतलब इनके पास अपना खुद का रिसेप्टर नहीं होता है एंड ये इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर पाई जाती है, टायरोसिन काइनेज के नाम से जाने जाती है। That transduce cytokinin mediated signal, जो क्या करता है, जो साइटोकाइनिन्स होती है हमारी बॉडी में जो सिग्नल का आदान प्रदान करती है उनको क्या करता है, ये ट्रांसड्यूज करता है, ठीक है। तो अगर हम एक लैंग्वेज में देखें, ये विकीपीडिया से मैंने उठाया हुआ है, तो Janus kinase state is a signalling mechanism और pathway, मतलब ये एक सिग्नलिंग pathway है जहां पे क्या होता है, series of interaction take place in protein, जहां पे इंटरेक्शन कहां पे होता है हमारा, प्रोटीन के अंदर होता है, which present in the cell receptor, जो कि सेल रिसेप्टर के अंदर प्रेजेंट होता है। चूंकि जो हमारा जेनस काइनेज है उसके पास उसका खुद का रिसेप्टर नहीं होता है, ठीक है। This process completed by signalling molecule such as, मतलब ये जो प्रोसेस होती है कौन सी प्रोसेस, सिग्नल का ट्रांसफॉर्मेशन या ट्रांसड्यूशन, वो साइटोकाइनिन से होती है, ग्रोथ फैक्टर से होती है। These receptor send the information, मतलब क्या करते हैं कि जो हमारे Receptors होते हैं वो क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को सेंड करते हैं from the outside of the cell, मतलब सेल के बाहर से। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे समझ लीजिए कि आपका कोई सेल है तो यहाँ सेल के बाहर से कोई इंफॉर्मेशन सेल के अंदर भेजेंगे, कौन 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 से होते हैं हमारे साइटोकाइनिन्स होते हैं, ग्रोथ फैक्टर होते हैं। तो आउट ऑफ the cell मतलब सेल के बाहर से इंफॉर्मेशन को लेंगे और उसको क्या करेंगे, सेल के न्यूक्लियस में उसको ट्रांसपोर्ट कर देंगे बाय स्टेट। स्टेट का मतलब क्या होता है कि वहां पे क्या हो जाएगा, सिग्नल ट्रांसड्यूज होएगा एंड TRANSCRIPTION प्रोसेस एक्टिवेट हो जाएगी, मतलब डीएनए टू RNA चेंज हो जाएगा। ये प्रोजे-, ये कहाँ पर होती है, स्टेट प्रोसेस हमारी साइटोसोल में होती है, ठीक है। और जेएनएस काइनेज हमारी क्या होती है, साइटोसोल के बाहर होती है, ठीक। तो अगर हम इसका एक इस टाइप से मैकेनिज्म देखना चाहें तो क्या होगा, तो सबसे पहले जो पिछले वीडियो में था, मतलब पिछले उस पर चल रहे थे, तो that's resulting in process of TRANSCRIPTION, जिसका रिजल्ट क्या होगा, TRANSCRIPTION का प्रोसेस होगा। तो अगर अब हम यहाँ पर कुछ मैकेनिज्म इसका देखें तो सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी होगा कि जो यहाँ पे ये लगा हुआ है, ये है, ये हमारे हैं क्या। तो जो हमारे ये डब्बे का है उसको जैक कहते हैं, मतलब हमारा एक एंजाइम है, ठीक है। और जो हमारे गोल गोल यहाँ पे लगे हुए हैं ये हमारे क्या है, काइनेज है, मतलब क-, क्या करेंगे, स्टेट है, सॉरी स्टेट है। तो स्टेट क्या करते हैं, सिग्नल का ट्रांसडक्शन करते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो हमारे लगे हुए ये हमारे क्या है, साइटोकाइनिन Receptors हैं, ठीक है। और ये हमारे क्या है, फॉस्फोरिलेशन है, ठीक है। तो आइए हम समझते हैं। जैसे देखिए आउट ऑफ द सेल मतलब ये सेल के बाहर की प्रोसेस, मतलब इतने से काट दीजिए और ऊपर का क्या है, सेल के बाहर का हिस्सा और नीचे का सेल का अंदर का हिस्सा है। तो कोई भी हमारा एगोनिस्ट आके हमारा इस साइड से बाइंड हो, यहाँ रिसेप्टर से हमारा जैसे बाइंड हो गया, तो इसमें क्या होता है कि जो इसके ये नंब पाए जाते हैं वो आपस में इंटरेक्ट कर जाते हैं और एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर लेते हैं, जिसका रिजल्ट क्या होता है कि जो हमारा स्टेट पे है, मतलब स्टेट है, वहां पे फॉस्फोरिलेशन की प्रक्रिया होने लगती है, जिसके कारण से जो ये ग्रुप होगा, एगोनिस्ट होगा या ड्रग होगा या आयन होगा, उसका फॉस्फोरिलेशन हो जाएगा। अब जो इसका फॉस्फोरिलेशन हो जाएगा तो इसमें क्या होगा कि ये आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है, हमारा स्टेट है, तो दोनों मतलब एक इधर से स्टेट एक इधर से स्टेट, तो दोनों स्टेट क्या करेंगे, मतलब इसको आयंस को ट्रांसड्यूस करेंगे। मतलब इसका काम क्या होता है कि मतलब आयंस को ट्रांसड्यूस करेंगे। तो अपने में इन्होंने एक गाड़ी में भर लिया, ठीक है, गाड़ी में लोड कर लिया और लेकर चल दिया। अब लेकर चलेंगे कहाँ पर, ये सेल है, सेल के अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक मतलब द्वार लगा हुआ, तो यहाँ से जब द्वार से अंदर जाएंगे तो हमारा डीएनए है, तो डीएनए से जाकर इंटरेक्ट कर देंगे, then अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन शो करेंगे, ठीक है। तो cytokinin bind with JAK STAT binding receptor, मतलब साइटोकाइनिन हमारा क्या होगा, JAK-STAT रिसेप्टर से बाइंड कर जाएगा। Protein kinase receptor present on the cell surface, जो सेल सरफेस पे हमारे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। Then क्या होगा, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल फॉर्म, तो यहाँ पे क्या होंगे, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल ट्रांसड्यूस करने के लिए हमारा सिग्नलिंग मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाएंगे। टर्नरी कॉम्प्लेक्स, वो क्या करेंगे, activate the intracellular domain binding with tyrosine का, वो क्या करेंगे फिर इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर एक कैटालिटिक की तरह काम करेंगे, डोमेन की तरह काम करेंगे, किसके साथ वो बाइंड कर जाए, टायरोसिन काइनेज के side. That regulate gene expression, जो क्या करेंगे हमारे जो हमारे जीन एक्सप्रेशन न्यूक्लियाइड है डीएनए उसमें चेंज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Then हमारा जो नेक्स्ट topic आता है वो क्या है, receptor that regulate gene transcription, ये हमारे सिलेबस में दिया हुआ है, तो ये हम इसको पढ़ लेते हैं क्या होता है। The receptor are present as a soluble intracellular proteins, मतलब कहने का क्या है कि ये सोल्यूबल होते हैं और इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स होते हैं इन साइटोसोल, मतलब साइटोसोल के अंदर और इन न्यूक्लियस या केंद्र के अंदर या न्यूक्लियस के अंदर ये पाए जाते हैं, ठीक है। The agonist which are lipid soluble, मतलब जो कोई हम ड्रग लिए तो उसका कोई एगोनिस्ट जो कि लिपिड सोल्यूबल है permeate into the cytosol, cytosol की परमिएट मतलब जो लेयर होती है उसको इजीली वो पेनिट्रेट कर सकता है। क्यों? क्योंकि जो साइटोसोल की लेयर बनी होती है वो हमारे लिपिड से ही बनी होती है, फास्फोरस से ही बनी होती है, और फास्फोरस, ठीक है, एंड ग्लाइकोप्रोटीन से बनी होती है, जो कि हमारा क्या है एक लिपोफिलिक इन नेचर है। तो हमारी लिपिड सोल्यूबल जो एगोनिस्ट होगी वो इजीली परमिएट कर जाएगी in the cytosol and attach to the binding site और रिसेप्टर। Then क्या करेगी कि वो हमारे बाइंडिंग साइट मतलब रिसेप्टर से हमारी क्या कर देगी, बाइंड कर जाएगी, then अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन शो कर जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम कुछ समझ लें, ठीक है, एक मैकेनिज्म टाइप का है। ये हमारा एगोनिस्ट है, ठीक है, ये हमारा क्या है साइटोसोल की मेम्ब्रेन, मतलब ये सेल की मेम्ब्रेन है। तो ये एगोनिस्ट लिपिड सोल्यूबल है, इसलिए इसको पेनिट्रेट करके अंदर चला गया। तो पेनिट्रेट करके क्या, सबसे पहले इसने रिसेप्टर से अपने बाइंड कर दिया, प्री रिसेप्टर से।
तो इसने क्या बना लिया, ये क्या है कि इसका डीएनए बाइंडिंग साइट है, मतलब ये क्या है, इसकी डीएनए बाइंडिंग साइट या प्री रिसेप्टर है। तो एगोनिस्ट ने रिसेप्टर के साइड बाइंड अप कर लिया, देन ये क्या करेगा, डीएनए के अंदर जाने के लिए इस लेयर को ये मतलब क्या करेगा, पेनिट्रेट करेगा। तो जब इस लेयर को पेनिट्रेट कर देगा तो यहाँ पर एगोनिस्ट यहीं पर रह जाएगा और रिसेप्टर हमारा यहीं पर छूट जाएगा। तो जब एगोनिस्ट हमारा यहाँ पर आ जाएगा देन क्या होगा कि ये हमारे जो डीएनए है, डीएनए से क्या करेगा, अपने आप इंटरेक्ट कर ले जाएगा। अब इंटरेक्ट करेगा तो इसकी कुछ ना तो कुछ फिजियोलॉजिकल चेंजिंग करेगा करेगा। देन वहां पे क्या होता है, TRANSCRIPTION की प्रोसेस होती है, मतलब ये डीएनए हमारा RNA में चेंज हो जाता है। तो ये हमारा देख सकते हैं कि आप ये यहाँ पे हमारा डीएनए है, उसका TRANSCRIPTION हुआ, देन ये हमारा सिंगल हेलिक्स में या मतलब RNA में बन गया। तो RNA कौन सा मैसेंजर RNA टाइप का बनेगा, जो क्या करेगा, सिंथेसिस करेगी किसकी, प्रोटीन की। तो क्या करेगा, प्रोटीन की सिंथेसिस करेगी, ठीक है। जब प्रोटीन की सिंथेसिस हो जाएगी देन क्या करेगा, मॉडिफिकेशन ऑफ सेलुलर फॉर्मेशन। तो जो इसका सेलुलर फॉर्मेशन है उसमें क्या हो जाएगा, मॉडिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे receptor regulate transcription in gene expression, ठीक है। तो अगर हम इसकी कुछ मैकेनिज्म समझना चाहें तो कुछ इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि एगोनिस्ट बाइंड द रिसेप्टर, मतलब पहले हमारा एगोनिस्ट रिसेप्टर से बाइंड करेगा, देन क्या करेगा, एक्टिवेट डीएनए बाइंडिंग साइट, तो डीएनए बाइंडिंग साइट को एक्टिवेट कर देगा। दिस कॉम्प्लेक्स मतलब डीएनए एंड एगोनिस्ट का कॉम्प्लेक्स क्या करेगा, penetrate the wall and transduce into nucleus. वो क्या करेगा, जो न्यूक्लियस के वॉल है उसको पेनिट्रेट कर देगा और इजीली अंदर चला जाएगा। DNA binding site get associated with genetic material, तो जो डीएनए होगा हमारा, डीएनए बाइंडिंग साइट या जो डीएनए बाइंडिंग ड्रग होगी वो हमारे जेनेटिक मटेरियल से बाइंड कर जाएगी या एसोसिएट फॉर्म कर लेगी, जिसका रिजल्ट क्या होगा, TRANSCRIPTION का मतलब क्या है, डीएनए से RNA में चेंज हो जाएगी। तो जब RNA में चेंज हो जाएगी तो एमआरएनए का सिंथेसाइज हो जाएगा और उसका रिजल्ट क्या होगा, ट्रांसलेशन। अब ट्रांसलेशन क्या है कि RNA से डीएनए में चेंज हो जाएगी, ठीक है। Production of protein from the mRNA, तो क्या करेगा, मतलब वो, अ, एमआरएनए से हमारा प्रोटीन का प्रोडक्शन होने लगेगा, देन हमारा सेलुलर रिस्पॉन्स मतलब फार्माकोलॉजिकल एक्शन शो होने लगेगा। तो यहाँ पर आपका क्लासिफिकेशन ऑफ रिसेप्टर आपका टॉपिक होता है खत्म। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और कोई टॉपिक छूटता है तो आप हमको पर्सनल मैसेज कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप पे मैसेज कर दीजिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए कि सर ये टॉपिक आपने छोड़ दिया है, तो मैं उसका दो दिन के अंदर आपको वीडियो प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। Thank you for watching the video.